इन तीन लोगों को आज एंटी क्रेप्शन बेवरो ने अपने कश्टडी में ले लिया है, कारवाई भी चल रही है, मगर सवाल अभी भी वही बचा हुआ है कि ये डेल लाक रुप्या, ये आज से पहले जो इतने सारे पैसे जमा किये जा रहे थे, इसमें और हिस्सेदार कि ने है, इसकी विजाच एंटी क्रेप्शन बेवरो को करनी चाहिए, मैं खान फख्यार आदाब, एक दिन की वावाही, मतब एक दिन की वावाही, चर्बी पकड़ कर घी बताने की कोशिस की गई, आज से ठीक एक दिन पहले, ब्योंटी शहर में एक ही सलाटार हाउस है, वो तबाही की तरफ है, एनि एक दिन पहले वावाही और खुद आयुक ने भी वावाही किया, और दूसरे ही दिने ने आज, डेड़ लाक रुपया लेते हुए, तीन लोग पकड़े गए, एंटी क्रेप्शन के जाल में, सवाल यह उटता है कि आजय वैद, जो महानगर पाल जो लोग पकड़े गए हैं, वो एक अलग बात है कि वो पकड़े गए हैं, मगर यह डेड़ लाक में हिस्तेदार कितने थे, यह मामला तै होना चाहिए, इसके पहले भी 14 लाक रुपया लेते हुए, प्रांत आधिकारी का एश्टेनो पकड़ा गया, तो वो एश्टेनो ज जाता है, बहराल आज तीन लोग यहां एंटी क्रेप्शन के जाल में फसे, सुदाम जाधो, सायरा, तीसरा व्यक्ति किशोर के ने, इन तीन लोगों को आज एंटी क्रेप्शन बेवरों ने अपने कश्टडी में ले लिया है, कारवाई भी चल रही है, मगर सवाल अभी भ कोई बचा हुआ है कि यह डेल लाक रुपिया यह आज से पहले जो इतने सारे पैसे जमा किये जा रहे थे, इसमें और हिस्तेदार कितने हैं, इसकी विजाच एंटी क्रेप्शन बेवरों को करनी चाहिए, मैं खान फक्रेयालम